नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। Puja Shakti चैनल में आप सभी मेरे भाइयों और बहनों का बहुत बहुत स्वागत है। आज जिस नए विषय पर हम चर्चा करेंगे वो है घर में रखी हुई छोटी सी हल्दी या बहुत थोड़ी सी हल्दी किस प्रकार से आपके जीवन में जो है आपके ग्रहों को शांत करके धन के मार्ग खोलती है। सबसे पहले आप सभी को ये जानना होगा कि हल्दी जो है कई बार हम इसे बहुत ही ज़्यादा सिर्फ खाने की वस्तु समझ लेते हैं या हम कई बार सोचते हैं कि ये कई बार जो है सिर्फ रोग के लिए ही कार्यों में आती है, परंतु ये बहुत ही ज़्यादा पूजनीय मानी जाती है। माँ बगलामुखी की आराधना में या उनके यज्ञों में जो है हल्दी का प्रयोग किया जाता है। हल्दी के बिना जो है उनके यज्ञ पूरे नहीं माने जाते हैं। वहीं हल्दी की माला से जो है माँ कालका या दक्षिणावर्ती कालका माता जो होती हैं उनकी आराधना करने से उनकी विशेष कृपा दृष्टि आपको प्राप्त होती है तथा आपके जीवन में सुखों का वास होता है। किस प्रकार से ये हल्दी जो है आपके जीवन में कर्ज भी उतार देती है, किस प्रकार से हल्दी जो है प्रमोशन तक करवा देती है तथा अगर आपका ट्रांसफ़र जो काफ़ी लंबे समय से रुका हुआ है अगर वो नहीं हो रहा है तो वो कैसे हो जाएगा। इसके अलावा अगर आप कोई एग्ज़ाम है जिसके लिए बार-बार प्रयास कर रहे हैं और वो नहीं क्लियर हो पा रही है तो वो कैसे क्लियर होगी। सबसे पहले हम आज बात करेंगे कि जो हल्दी होती है वो कैसे आपके घर में से परेशानियों को दूर करती है। यहाँ पर कई लोगों के सवाल आए थे कि हमारा जो घर है वो दक्षिणमुखी है। दक्षिणमुखी घर जो है कुछ राशि वालों के लिए तो बहुत ज़्यादा जो है फलित होता है, परंतु कुछ राशि वालों के लिए बहुत ज़्यादा दुख का कारण बन जाता है। परंतु कई बार हमें ग्रहों की स्थिति ना मालूम होने के कारण या दिशाओं की ज्ञान ना होने के कारण हम जो है घर खरीद लेते हैं, काफ़ी समय से घर बना हुआ होता है। उसके बाद कई लोग बताते हैं कि आपका दक्षिणामुखी घर है या घर जो है नेगेटिव एनर्जी दे रहा है, घर में झगड़े बहुत हो रहे हैं, घर में एक्सीडेंट बहुत हो रहे हैं, लॉस बहुत हो रहा है, चलता चलता व्यापार जो है बंद हो गया है। तो उसके लिए क्या उपाय करें? तो सबसे पहले जिनके भी दक्षिणमुखी घर हैं या मुख्य दरवाज़ा जो दक्षिण की दिशा से खुलता है या वहीं से आपका आना जाना बहुत ज़्यादा है, तो सभी को क्या कार्य करना है, आप जो है आपके घर की जो चौखट होगी उसके ऊपर हल्दी से स्वास्तिक बना दीजिए। किसी भी दिन किसी भी समय बना सकते हैं। स्वास्तिक बनाने के बाद घर की महिलाओं को ये ध्यान रखना है कि हर हफ्ते जो है उस स्वास्तिक को आपको बार-बार अपनी एनर्जी से भरपूर करना है, क्योंकि महिलाओं में जो है शक्ति मानी जाती है, महिलाओं की एनर्जी पुरुषों के मुकाबले बहुत ज़्यादा मानी जाती है। तो आप जो है नहा धोकर जो है गुरुवार, क्योंकि आपने शुरू किया है तो अगले गुरुवार, गुरुवार क्योंकि गुरु ग्रह का दिन माना जाता है, देव गुरु माने जाते हैं, सभी ग्रहों को शांत करने के लिए अगर गुरु की आराधना की जाए तो आपके जो पाप ग्रह भी हैं वो भी शांत हो जाते हैं। तो अपने हाथों से जो है आप अगरबत्ती दिखाएंगी और अगर आपके घर में गाय के उपले होते हैं, जो कंडे होते हैं, अगर उन्हें जला सकती हैं तो वो भी बहुत शुभ माने जाएंगे। इसके अलावा आप अगर ये कार्य कर लेते हैं तो कर्ज मुक्ति सबसे पहले घर की फिनिश होगी। क्यों होगी? क्योंकि जब दक्षिण मुखी द्वार में हम रहते हैं तो घर से जो है एनर्जीज आती हैं, वहाँ से जो है उन ग्रहों के जो स्वामी होते हैं वो एनर्जी देते हैं और कई ग्रहों के लिए वो अच्छे नहीं होते, कई व्यक्तियों के लिए वो अच्छे नहीं होते, तो इससे कर्ज बहुत जल्दी होने लगता है। घर में प्रवेश करते से ही जो है बंद पड़ा जो व्यापार होता है वो बंद होने लगता है, या आपके जो है नौकरी में आपको परेशानी आने लगती है, अच्छी खासी नौकरी छूट जाती है, विवाह में देरी होने लगती है, या कई बार यहाँ तक होता है कि कर्जा इतना ज़्यादा बढ़ जाता है कि सभी प्रकार से धन के जो मार्ग होते हैं वो बंद हो जाते हैं। तो वो शांति मिलेगी क्योंकि आप उसी की चौखट से आना जाना करेंगे तो एनर्जी जो है वो कट होंगी। दूसरा उपाय आपको क्या करना है, अगर दक्षिण मुखी द्वार होता है तो वहाँ पर आपको अपने पूरे घर में हफ्ते में एक नियम बनाना है कि हल्दी का पानी आपको लेना है और उसे जो है पूरे घर में छींटे देने हैं। दक्षिणावर्ती अगर शंख होगा आपके घर में तो उसमें आप पांच दुर्वा लेकर जो है पानी भरें, हल्दी वाला पानी दक्षिणामुखी शंख में भरें और दुर्वा से जो है छींटे दें। दक्षिणामुखी अगर आपके पास शंख नहीं है तो सिंपल जो तांबे का लोटा होता है वो ले लीजिए, घर के मंदिर में रखिए, पानी मिलाइए, हल्दी मिलाइए और आप दुर्वा से जो है पूरे घर में छींटे दे दीजिए। इससे भी जो घर की एनर्जीज हैं वो बहुत पॉजिटिव हो जाएंगी और आपके घर में आपको शांति का अनुभव होने लगेगा। वहीं अब बात करते हैं कि अगर ट्रांसफ़र नहीं होता है, क्योंकि इसके लिए काफ़ी सवाल आए थे कि हमारा ट्रांसफ़र जो है नहीं हो पा रहा है, काफ़ी हमने कोशिशें कर ली हैं, तो आपको क्या करना है। अगर आप बहुत दिनों से चाह रहे हैं कि आपका ट्रांसफ़र हो जाए और नहीं हो पा रहा है, तो बहते पानी में आप देख लीजिए, तो अगर दूरी भी होती है थोड़ी सी बहते पानी की तो वहाँ पर आपको जाना होगा। बहते पानी में पिसी हुई हल्दी लेकर जो है आप बहा दीजिए और आपकी जो मनोकामना हो आप मांग लीजिए। अगर हर हफ्ते कर सकें कार्य तो बहुत अच्छा होगा, वरना एक बार करके आप देखिए आपको अपने आप ही रिजल्ट जो है कार्यों में गति आती हुई दिखाई देगी। और जैसे ही गति आने लगे वैसे ही आप जो है दोबारा जाकर जो है पानी में, आप बहते पानी में हल्दी मिला दीजिए। दो से तीन बार अगर ये आप कार्य कर लेंगे तो आपके जीवन में आपको ट्रांसफ़र का जो सुख है वो प्राप्त हो जाएगा। इसके अलावा अगर आपके घर में बहुत ज़्यादा कर्जा हो गया है, कर्ज की स्थिति बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, पैसे के मार्ग बंद हो गए हैं, या किसी से पैसे लेने हैं वो दे नहीं रहा है, या पर खुद पर भी बहुत उधारी चढ़ी हुई है, आप चाहकर भी उसे जो है चुका नहीं पा रहे हैं, तो आप क्या करेंगे, सदैव मनुष्य कहता है कि गौ माता को आपको रोटी खिलानी चाहिए। गौ माता क्योंकि लक्ष्मी के बहुत विभिन्न स्वरूप हैं, सभी जानते हैं। माता जो गौ माता होती हैं उनमें सुरभि नामक लक्ष्मी का वास होता है, जो कि धन की देवी मानी जाती है, वैभव की देवी मानी जाती हैं तथा वो संपन्नता और, और समृद्धि की देवी मानी जाती हैं। तो सुरभि लक्ष्मी अगर आपसे प्रसन्न हो गई तो आपके जीवन में आपको कभी भी कर्जे की स्थिति का सामना नहीं करना पड़ेगा। आपके घर में सोने चांदी और यहाँ तक कि वैभव की बरसात होगी। तो क्या करना है, आपको नियम बनाना है कि गौ माता को आपको हल्की सी चुटकी भरी हल्दी जो होती है वो मिलाकर शुद्ध आप आटे से रोटी बनाएं और उन्हें अपने हाथों से खिलाकर आएं। ये कार्य आप बिना नहाए धोए भी कर सकते हैं। आपको सिर्फ ये कार्य करना है। घर के पुरुष अगर ये कार्य करते हैं तो घर में वैभव भी आएगा, संपन्नता भी आएगी। घर की महिलाएँ करती हैं तो भी ये कार्य जो है उतना ही फलित होगा। तो ये बस आपको ध्यान रखना है कि आपको ये कार्य करना है। इसके अलावा व्यापार स्थल पर आपको लगता है व्यापार नहीं चल रहा है, आपके व्यापार स्थल में बढ़ोतरी नहीं हो रही है ग्राहकों की, या बहुत ज़्यादा कार्य रुक गया है, पहले बहुत ज़्यादा ग्राहक आते थे अब नहीं आ रहे हैं, या जो सेल है वो बहुत ज़्यादा ख़त्म हो गई है, या आपने नया व्यापार भी अगर खोला है तो भी मैं आप सभी से कहूँगी आपको ये उपाय ज़रूर करना चाहिए। क्या करना है, ग्यारह गुरुवार का आपको ये जो है उपाय है, यानी आपको ग्यारह गुरुवार लगातार ये उपाय करना है। अशुद्धि के दिनों में महिलाएँ जो है ये उपाय अपने पुरुष जो होते हैं घर के उनसे करवा लेंगी, और पुरुष अगर ये उपाय करते हैं तो लगातार ग्यारह दिन उन्हें ये उपाय करना है। नहा धोकर अगरबत्ती आपके मन, जो व्यापार स्थल है वहाँ पर लगाने के बाद हल्दी से स्वास्तिक आप बना दीजिए। देख लीजिए लोगों के पैरों में ना आए ऐसी जगह पे बनाइए। उसके ऊपर आपको मुट्ठी भर चने की दाल रख देनी है, चने की जो साबुत दाल होती है, और उसी के ऊपर आपको जो है गुड़ की एक डली रख देनी है। गुड़ कोई भी चलेगा पर पीला गुड़ ध्यान रखें, काला गुड़ ना हो, आपको सिर्फ रंग में इतना ध्यान रखना है। उसके बाद आपको क्या करना है, सुबह गुरुवार के समय पर आपने ये उपा बना दिया है, स्वास्तिक उपाय कर लिया है, पूरा दिन आपको वहीं वो रखे रहने देना है, रात्रि भर वहीं रहेगा। शुक्रवार को दूसरे दिन जब भी आपको समय मिलता है अपने हाथों से उन सभी चीज़ों को समेट कर, उसमें हल्दी आ जाएगी, चने की दाल आ जाएगी और गुड़ आ जाएगा, समेट कर आप किसी भी धर्मस्थल या मंदिर में जाकर ये जो पुड़िया है जाकर वहाँ पर रख देंगे। आप देखेंगे ग्यारह गुरुवार के बाद आपके जीवन में धन के जो भी मार्ग हैं वो खुलने लगेंगे। कोई असाइनमेंट अटक गया है, कोई चीज़ अटक गई है, ग्राहक नहीं बढ़ोतरी हो रही, ग्राहक नहीं आ रहे हैं, अपने आप ही व्यापार स्थल पर जो है धन की वर्षा होने लगेगी। बहुत छोटा सा उपाय है, बिना खर्चे का उपाय है। ये उपाय कोई भी कर सकता है। महिलाओं को अशुद्धि के दिनों में पुरुषों से करवाना है। पुरुष अगर अपने व्यापार स्थल पर करते हैं तो उन्हें लगातार ग्यारह गुरुवार जो है बिना नागे के ये उपाय करना है। अब हम बात करेंगे कि अगर आपको विवाह में बहुत ज़्यादा परेशानी आ रही है या विवाह नहीं हो रहा है, ये मैं पिछले अपने काफ़ी वीडियो में आप लोगों को ये उपाय बता चुकी हूँ कि जो कच्ची हल्दी होती है, हल्दी की गांठ होती है, वो साक्षात जो है गुरु ग्रह को मानी जाती है। गुरु ग्रह कन्याओं के लिए बहुत ज़्यादा श्रेष्ठ माना जाता है। गुरु ग्रह की कृपा से ही उन्हें पुत्र की प्राप्ति होती है, संतान सुख की प्राप्ति होती है, उनके जीवन में उन्हें ससुराल का सुख प्राप्त होता है। तो उन्हें क्या करना है, एक हल्दी की गांठ लेकर और उसे पीले कपड़े में बांधकर अपने हाथ में बाँध लेना है या शरीर पर धारण कर लेना है। उसके बाद जो है उनके जीवन में अगर विवाह को लेकर कोई समस्या आ रही है या विवाह में बहुत परेशानी आ रही है तो वो जो परेशानी है वो आ, समाप्त हो जाएगी। क्यों? क्योंकि अगर कन्या की कुंडली में आप देखेंगे, अगर कुंडली आप दिखाते हैं या जानते हैं तो कुंडली के सातवां ग्रह अगर दूषित होता है, शुक्र अस्त हो जाता है, या गुरु ग्रह सातवें भाव में आकर दूषित हो रहा है, पाप ग्रहों से ग्रस्त हो रहा है, तो आपके विवाह में देरी आती है या ससुराल आपको प्राप्त नहीं होता है या आपको सुखों की प्राप्ति नहीं हो पाती, काफ़ी देरी होने लगती है विवाह में, क्योंकि गुरु ग्रह ऑलरेडी दूषित हो चुका है, शुक्र भी अस्त हो चुका है, सातवां ग्रह जो है पाप ग्रहों से अस्त हो रहा है। तो आपको ऐसे समय में जो है अगर कुंडली विश्लेषण नहीं करवाया है तो भी आप ये उपाय कर सकते हैं, क्योंकि गुरु जो है हर कन्या के लिए बहुत ही श्रेष्ठ माना जाता है, वो उसे हर प्रकार के सुख देने के लिए श्रेष्ठ माना जाता है तथा गुरु ग्रह की कृपा से ही उसे जो है धन धान्य की प्राप्ति होती है, व्यापार या नौकरी में भी वृद्धि होती है, अच्छे पति की सुख की प्राप्ति होती है, साथ ही साथ पुत्र पौत्र की प्राप्ति होती है, साथ ही साथ उसके जीवन में उसको सम्मान की भी प्राप्ति होती है। अब मेरे भाइयों और बहनों, यहाँ पर हम बात करेंगे कि आपको जो है, क्योंकि हल्दी अगर आपने देखी होगी, जिन्हें ज्ञान होगा, हल्दी के तीन स्वरूप बताए गए हैं तथा नॉर्मली भी तीन रंग की हल्दी हमारे जीवन में हमने देखी होगी। पीली हल्दी जो कि साबुत खड़ी हल्दी होती है, जिसका मांगलिक प्रयोग होता है, जिसका जो है पूजा पाठ में प्रयोग होता है, जिसकी माला को धारण करने से आपकी याददाश्त बहुत ज़्यादा तेज़ हो जाती है, चेहरे पर तेज आने लगता है तथा माँ बगलामुखी की आराधना में भी पीली हल्दी की माला का ही प्रयोग किया जाता है। अगर गणेश जी की भी आप उपासना करते हैं या गणेश जी को आप खुश करना चाहते हैं तो शुक्ल पक्ष के पहले बुधवार के समय पर अगर घर के ही गणेश जी की मूर्ति पर आप पीली हल्दी की गांठ को या फिर पीली हल्दी की माला को अर्पित करके मनोकामना मांगते हैं तो आपकी वो मनोकामना जो है निश्चित ही पूर्ण होती है। इसके अलावा पीली हल्दी होती है, एक काली हल्दी होती है और एक नारंगी रंग की हल्दी होती है। तो इन तीनों का ही अलग-अलग ग्रहों का प्रभाव होता है। जैसे पीली हल्दी जो है गुरु ग्रह देवगुरु को समर्पित है, उन्हें ही माना जाता है, साक्षात स्वरूप उन्हीं का माना जाता है पीली हल्दी का। और काली हल्दी जो होती है शनि का स्वरूप मानी जाती है। काली हल्दी से माँ काली की आराधना की जाती है, माँ दक्षिणावर्ती काली माँ की आराधना, उनके बीज मंत्रों का जाप अगर आप कर लेते हैं तो आपको जो है जीवन में कभी भी किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। माँ काली की अगर आपको आराधना प्राप्त हो गई तो आपके जीवन में आपको जो भी आप सिद्धियाँ चाहते हैं या आप जो भी कार्य करना चाहते हैं तो आपको जो है पीली या काली हल्दी से जो है माँ की आराधना करनी चाहिए, जिससे आपको जीवन में आपको सभी प्रकार के, क्योंकि माँ काली जो काल को भी नियंत्रित कर दे, माँ काली जो आपके काल के भी मुख को मोड़ दे, माँ काली जो आपके दुश्मनों से आपकी रक्षा कर दे, माँ काली जो आपको सिद्धि दे, सिद्धि दात्री मानी जाती है माँ काली, तो उनकी आराधना अगर काली हल्दी की माला से उनके मंत्रों का जाप कर लेते हैं तो वो बहुत ही आसानी से प्रसन्न हो जाती हैं। इसके अलावा जो नारंगी रंग की हल्दी होती है उस पर मंगल का अधिपय माना जाता है, मंगल ग्रह से रिलेटेड होती है।
श्री हनुमान जी से रिलेटेड होती है। तो मंगल का अगर कोई उपाय करना हो तो नारंगी रंग की हल्दी का प्रयोग आप करेंगे। और आप सभी को ये जानना बहुत ज़रूरी होगा, हल्दी अगर आपके घर पर गिरती है या फैलती है तो ऐसा ना करें, गलती हल्दी जो होती है उसका दुरुपयोग ना करें। हल्दी को जो है कभी भी अगर ज़्यादा हल्दी बचती है या ज़मीन पर गिर जाती है उसे समेट कर जो है आप बहते पानी में बहा दीजिए, जो जो आपके किचन का ही टैप वाटर होगा उसमें बहा दीजिए। परंतु हल्दी को कभी भी अपने पैरों में ना आने दें, हल्दी का निरादर ना करें, क्योंकि हल्दी जो है नकारात्मक ऊर्जा को नष्ट करती है। हल्दी जो है आपको परेशानी से बचाती है, आपकी बुरी शक्तियों से बचाती है। हल्दी जो है ऊर्जा का स्रोत मानी जाती है, हल्दी से ही आपके जीवन में ज्ञान आता है। हल्दी जो है आ, हमारे शास्त्रों में, क्योंकि हल्दी का आप देखेंगे सिर्फ हमारे भोजन में जो भी मसाले या जो भी चीज़ें हैं उन्हें उन्हें जो हमारे पूर्वजों ने निर्धारित किया है वो किसी न किसी ग्रह से रिलेटेड होकर ही हमारे शरीर के सभी चक्राओं को क्लीन करता है। तो हल्दी का जब हम प्रयोग करते हैं तो हमारे जो शरीर के चक्र हैं, जो हमारे शरीर में ऊर्जा का पीले रंग का स्रोत है वो बढ़ता है तथा हमारे चेहरे पर तेज आने लगता है। हल्दी से जो है हमें बहुत ज़्यादा पॉजिटिव एनर्जी भी मिलती है, ज्ञान भी प्राप्त होता है। तो हल्दी का आप उपाय कर कर अपने जीवन में सभी प्रकार की चिंताओं से मुक्त होकर बहुत से ज्ञान को भी जो है बढ़ा सकते हैं। तो भाइयों और बहनों, आज अपनी वाणी को यहीं विराम देते हुए मैं आशा करती हूँ आज का वीडियो आप सभी को बहुत पसंद आया होगा। हम फिर मिलेंगे किसी नए विषय पर चर्चा करते हुए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद मुझे सुनने के लिए। जय माता दी दोस्तों।